हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी katori chaat ki recipe, जिसका नाम सुनते ही हर किसी के मुंह में पानी आ जाता है। इसे बनाने के लिए हमें दो तरह की रेसिपी बनानी होगी। एक तो हम कटोरी बनाएंगे, दूसरा इसके अंदर भरने के लिए हम चटपटा चाट बनाएंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम चाट की तैयारी कर लेते हैं। चाट बनाने के लिए हमने काबली चना लिया है, जिसे रात भर पानी में भिगो कर रख दिया था और यह अच्छी तरह से फूल गया है। यहाँ हमने दो आलू भी लिया है। अब काबली चना को कुकर में डालकर इसमें चना के डूबने भर पानी डालेंगे। फिर इसमें आधा चम्मच हल्दी और नमक डालकर मिला लेंगे। इसी में हम ये दोनों आलू भी डाल देंगे, जिससे कि आलू भी चना के साथ पक जाएगा। अब इसे मीडियम फ्लेम पर पाँच सीटी आने तक पका लेंगे। जब तक चना पकता है हम कटोरी के लिए डो बना लेते हैं। डो बनाने के लिए हमने एक कप गेहूं का आटा लिया है। आप चाहे तो आटा के जगह मैदा भी ले सकते हैं। इसे क्रिस्पी बनाने के लिए इसमें एक चौथाई महीन वाली Sooji लेंगे। फिर आधा चम्मच Ajwaain लेंगे, थोड़ा सा नमक लेंगे और इसे खस्ता बनाने के लिए तेल या घी डालेंगे और अच्छी तरह से इसे मिलाएंगे। हाथों से इसे तब तक मिलाएंगे जब तक कि इसका लड्डू न बनने लगे। आटा को मोइन के साथ जितना मिलाएंगे कटोरी उतना ही खस्ता बनेगी। देखिए यह लड्डू जैसा बनने लगा है। अब इसमें पानी डालकर आटा को गूंथेंगे। आटा हमें थोड़ा कड़ा गूंथना है। आटा सॉफ्ट रहेगा तो इसका कटोरी क्रिस्पी नहीं बनेगा। आटा गूंथ कर तैयार कर लिया है। अब इसे ढक कर आधा घंटा के लिए रख देंगे ताकि यह अच्छी तरह से सेट हो जाए और इसमें जो हमने Sooji डाला था वह भी अच्छी तरह से फूल जाए। इधर कुकर में पाँच सीटी हो गया है। ढक्कन हटाकर हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, चने अच्छी तरह से पक गए हैं और आलू भी अच्छी तरह से पक गया है। और अब हम इमली की चटनी बनाएंगे। इमली की चटनी बनाने के लिए हमने इमली को पानी में फूलने के लिए दो घंटे के लिए रख दिया था। इमली के फूल जाने पर इसे हाथों से मैश करके इसके सारे पल्प को निकालकर छलनी से छान लेंगे। और यहाँ हमने इमली को छलनी से छान लिया है। अब पैन में इस छने हुए इमली के पल्प को डालेंगे। जब यह उबलने लगेगा तब इसमें हम आधा चम्मच काला नमक डालेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर डालेंगे और एक बाउल चीनी डालेंगे। जितना मीठा आप चाहते हैं उसी अनुसार आप चीनी डाल सकते हैं। अगर आप चीनी पसंद नहीं करते हैं तो इसमें गुड़ भी डालकर बना सकते हैं। इसे लगातार चलाते रहेंगे। आप इस चटनी को बनाकर महीनों दिन फ्रिज में रख सकते हैं। इसे आप रोटी, नान, पराठा, पूड़ी किसी के साथ भी खा सकते हैं। चटनी सूखकर गाढ़ा होने लगा है। इससे ज़्यादा इसे नहीं सुखाएंगे क्योंकि ठंडा होने पर यह और भी गाढ़ा हो जाएगा। तो ये हमारा चटपटा इमली की चटनी भी बनकर तैयार हो गया है। आधा घंटा हो गया है। आटा को फिर से अच्छी तरह से मिला लेंगे ताकि यह अच्छी तरह से चिकना हो जाए। अब इसकी लोई काट लेंगे।
लोई का साइज न ज़्यादा बड़ा न ज़्यादा छोटा रखना है। जितना बड़ा हम रोटी बनाते हैं उससे छोटा और पूड़ी के साइज से बड़ा रखना है। इसके पेड़े बनाकर इसे बेल लेंगे। इसे न ज़्यादा मोटा बेलना है और न ही ज़्यादा पतला बेलना है। जैसा हम पूड़ी बनाते हैं वैसा ही बेलना है। इसे इतना बड़ा बेलना है कि आप जिस साइज का कटोरी लेते हैं उसमें यह अच्छी तरह से फिट हो जाए। पूड़ी को हमने बेल लिया है। अब इसमें हम फॉक से इस तरह से प्रिक कर लेंगे। अगर हम इस पर प्रिक नहीं करेंगे तो तलते समय कटोरी फूलने लगेगा, जिसके कारण कटोरी में अच्छा शेप नहीं आएगा। इसलिए इसे अच्छी तरह से प्रिक कर लेना है। अब हम एक स्टील का कटोरी लेंगे, इसमें अच्छी तरह से तेल या घी लगा लेंगे, जिससे तलते समय पापड़ी कटोरी आसानी से निकल जाएगा। अब इस पर ये बेला हुआ पूड़ी को रख कर सभी तरफ से दबाते हुए बंद करेंगे। बीच-बीच में इस तरह से इसमें फोल्ड भी आएगा, इसे भी दबाते हुए अच्छी तरह से बंद कर देंगे। और ये जो थोड़ा बहुत बाहर निकल रहा है इसे हम हटा देंगे और फिर बैक साइड भी फॉक से प्रिक कर लेंगे, जिससे यह बिल्कुल भी न फूले। अब इसे तल लेंगे। तेल गरम हो गया है, इसमें कटोरी डाल देंगे और इसे प्रेस करेंगे ताकि तेल कटोरी के ऊपर तक आ जाए। आप देख सकते हैं कि पापड़ी कटोरी अपने आप स्टील कटोरी को छोड़ रही है। तो बस इसी स्टेज पर एक चिमटा से कटोरी को पकड़कर निकाल लेंगे और ये देखिए कितना अच्छा कटोरी बना है। अब इसे धीरे से पलट देंगे ताकि ये अंदर भी अच्छी तरह से पक जाए। अब इसे चिमटा से पकड़कर निकाल लेंगे और पापड़ी कटोरी बनकर तैयार है। अब हम इसमें भरने के लिए चाट की तैयारी करेंगे। एक बाउल में ये उबला हुआ काबुली चना हमने लिया है। इसमें ये उबले हुए आलू को लेंगे जिसे हमने छोटे-छोटे पीसेस में काट लिया है। फिर इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे, एक बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे, एक चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर लेंगे, थोड़ा सा काला नमक लेंगे। ध्यान रखना है कि नमक हमने पहले भी चना में डाल रखा है। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर लेंगे। अब सभी को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ये सारा फिलिंग मैं एक साथ तैयार कर रही हूँ। इससे क्या होगा कि जब हम इसे सर्व करेंगे तो जल्दी जल्दी कटोरी में लगा सकते हैं, क्योंकि एक एक चीज जब हम कटोरी में डालेंगे तो बहुत समय लग जाता है और कटोरी छोटा होता है, जिसके कारण सभी चीजें उसमें मिक्स नहीं हो पाती है, जिसके कारण सभी चीजों का प्रॉपर टेस्ट नहीं आता है। तो फिलिंग यहाँ हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब इसे पापड़ी कटोरी में हम फिल करेंगे। फिलिंग करने की सारी तैयारी हमने कर ली है। ये रहा चटपटा Imli Chutney, ये दही लिया है जिसे अच्छी तरह से फेंट लिया है। अब इस रेडी किया हुआ फिलिंग को पापड़ी कटोरी में हम फिल करेंगे। अब देखिए फिलिंग हमने पहले से रेडी कर लिया है तो चाट सर्व करने का काम फटाफट हो जाएगा। इसके ऊपर ये फेंटा हुआ दही डालेंगे, फिर खट्टी मीठी चटपटा इमली की चटनी डालेंगे, ऊपर से थोड़ा सा प्याज डालेंगे, फिर कटा हुआ टमाटर डालेंगे, तीखा करने के लिए थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और ऊपर से चटपटा Chaat Masala डालेंगे। इसके बाद फाइनली इसमें सेव डालेंगे और ये हमारा एकदम चटपटा कटोरी चाट बनकर तैयार है। मेरी यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए बेल आइकन के साथ, ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके।